लेकिन बीजेपी नेता महिंद्र भट ने भी नियूज एटीं से बात चीत की और कहा कि हरक सिंग पर एक्षन लिया गया है कारवाई की गई है लेकिन पाल्टी के अंदर मर्यादा और संगतन के नियमक अदाल चलने का तुर नेचर है हरक सिंग रावत ने बीजेपी से निकाले जाने के बाद खुशी जहर कि और इस बात का दावा किया कि वो पार्टी में रहकर खुश नहीं थे बड़ा सुकून जैसा मिलना है कि मुझे काम नहीं करने दिया पांस साल लाल ढांक चिले खा सड़कों पेज सयोग नहीं किया आपका जो है मैं पाकरो टाइगर सपारी बनाने के लिए काम कर रहा था उस पे जान बुश के ब्यावदान डाले गए बहुत सारे मिडिकल कॉलिज की देखे वहां के जो सरकार थी मुझे देखे मैं कोई भाजपा ने मुझे निकाला है मैं कोई गलत बात नहीं करूँगा न मेरे कभी गलत बात करने का आदी हूँ अमिसा जी ने और माने नडा जी ने मुझे हमेशा पार्टी के राश्ट ने तो तरह में परदान मंतरी मोदी जी ने हमें सब मुझे बहुत समान दिया है और वही कारण था कि मैं इतना सब कुछ करवे घुट पीने के बाद भी मै ने कोई बड़ा निने कभी नहीं लिया विबाद हश्रे ही होना था चुनाव से पहले यहां पर भी आकर के मुख्यमंत्री बनना चाहेंगे तो पार्टी ऐसे लोगों को जब खुदी कह रहे हैं कि सरकार बं रही है कॉंग्रेस की ऐसे समय में उनको लेकर के शक्ति का संतुलन सत्ता का संतुलन क्यों विगड़ा जाए तो यह बाते हैं हरक सिंग्रावत को लेक ये बड़ी बात है और ये देखना होगा कि हर इस रावत की बात की सथ तक मानता है अला कमान। उस्टाब कर दो मैंने का इसलिए नहीं कि वो मेरी बाव है और उसको चुनाओ लड़ाए आप सर्वे करा लावेगा सबस्त करूते अगरर और उसकर आप मोका दे दो मैं बहुत उत्राखंक राजनीती में प्वाइन के व कोई तेयार नहीं हूं मुझे पार्टी में कोई काम दे दो और मैं पार्टी के लिए काम करूँगा पूर्स करेंगे ही करेंगे मैं भूमिका जितने पूराने लोगों की जीटेगी उतना ज्यादा फाइदा होगा और यहां पर हरक सिंग रावत भी पूराने कॉंग्रेस से कद्दावर रहे थे जब उन्होंने 2016 में से पहले कॉंग्रेस में जब वो थे तो यहां पर भी यह समिक्राव बदल ले और इसको लेकर उन्होंने पूरी तरह से यह किया हला कि बीजेपी ने निश्काशित कर दिया लेकिन अब वो कॉंग्रेस में किस तरह खुल कर सामने आ सकते हैं यह आज देखना होगा क्याश्यूं बेल्कुल अभी उसते वर्ढ़ का इंतजार कि कंग्रेस पार्टी का जब यू रुख कर लेते हैं तो फिर क्या बात कहते है लेकिन कंग्रेस पार्टी जोईन किये बिना हिए उन्होंने कहा чуть रावत ने यह बात भाजपा सरकार नहीं है तो मैं भाजपा छोड़ दूँगा लेकिन क्योंकि लोगों का रोजान युवाओं का रोजान कर्मचारियों का रोजान भाजपा के पक्च में नहीं है उत्राखन में यह कड़वी सचा है पिछले छे मैने से मैं अपनी पार्टी के निर्टतों के सा साथ रहेंगे लेकिन मुझे नहीं समझ में रहा है कि बिना मुझसे बाचित किये हुए अरे आप मुझसे बाचित करते वह तो अच्छा हुआ कि मेरे घर में बिजली नहीं गई होते बिजली ठीक नहीं खराब परिवार के लिए और अन्य लोगों के लिए पार्टी पर दवाव कर रहे थे तो इसलिए पार्टी ने निने लिया है कुछ लग रहा है कि पार्टी में कुछ और फूट पड़ेगी कुछ लोग और भी जाएंगा नहीं कहीं को ऐसी फूट नहीं है और किसी के परिवार में हम दो टिकट तीन टिकट नहीं देंगे क्योंकि हमारी पार्टी हमेशा इसके खिलाब है तो उनका लंबा अनुभव है और उस्वेन ताई करेंगे अपने बारे साथ कि अपने से योगी का रोख करेंगे अरुन आप जो बीच में लैजा इस्तमाल कर रहे थे कि कुछ नेता मौसमी नेता होते हैं यह वहीं है हरक सिंग रावत भी लेकिन मुझे यह भी जाना है कि पंजाब हो उत्रप्रदेश हो या फिर उत्राखंड हर जगह ऐसे दल बदलो जो कि कि खुद को मौसम अग्यानिक साबित करने के होड में लगे हुए हैं अब उत्रप्रदेश में देखिए आप पंजाब में देखिए और आप उत्राखंड में देखिए पहले यह होता था रीमा कि छोटे राज्यों में इस तरह के दल बदल बदल बढ़ी आसानी सो जाते अब यह बीमारी बड़े राज्यों में भी है और पुष्कर सिंह धामी जैसा की कह रहे थे कि उनकी पार्टी में पहले ही तयकिया हुआ कि परिवार से टिकट देंगे तो यह बात अब साफ है कि हरक सिंह रावत की अपने बहू को टिकट मांगने की बात जब बीजेपी न पारोन और दिपक आप दोनों बने रहे हम देखते हैं कि और कितना वक्त लगता है कॉंग्रस पार्टी में जाने में लेकिन इस बीच